सीधी जिले के थाना छेत्र मजहौली के नगर परशदवार नंबर 13 अस्पताल के बगल में गीता ज्वेलर्स की दुकान में दो जुलाई की दर्मियान रात को डकैती हुई है जिसमें तीन करोन से जादा के सोना चांदी के आभूशर के साथ नगदी रुपया भी ले गए और दुकान मालिक के लड़के के उपर चाल लेवा हमला कर कमभी रुप से घाल कर दिया गया है प्राप्त जानकारी के मुताबिक दुकान मालिक मोहन सोनी वह उनका परिवार दुकान के पीछे बने मकान में सो रहे थे जबकि उनका बेटा हार्दिक और सूरस सोनी 22 वर्ष दुकान में सो रहा था रात को लगबग धाई बजे साथ नकाब पोश्ट दर्वाजा तोड़कर अंदर घुसे एवं हार्दिक के ऊपर एका एक हमला कर हाथ वप पैर टोड़ दिये वस्तेर में गंभीर चोट लगने की वज़े से वह बेहोश हो गया तब दुकान के जेवरात वर रखे नगद रुपे जिसमें लगबग तीन किलो सोना वा पचास किलो चानी वन नगदी था जिसे ले गए होशाने पर हार्दिक ने अपने पिता को मुबायल से सोचित किया तब थाना को सूशना दी गई सुवे पोले सदिक्षिक अत्रिक्ट पोले सदिक्षिक अंजूलता पटले सडी ओपी आर के सुकला थाना प्रभारी सती समिश्रा आपने साथ खोजी कुट्ता लेकर पहुचे और चास सुरू कर दी गई है क्या से इसके इक अब दम भी, आपने बाता है, क्या बताया है क्या में वह बता था सब्सक्राइब के आपको सब्सक्राइब है क्या प्रचित आया गारा है, तो को डी हो गई है कि आये प्यादे हो दर्वा प्याद हो देख है कि एक तो इसके पर कैसे घटना गहारें बताया वेटा अब आपा को या जो पहुंचे तो इसके 7 महार पीड गारा किया थो क्या दो कि बता है और बताया हो पिता नहीं बतान की वारता है यहां हाथ में और साइप पैर फेक्चर है एक जिल तांग लिये हैं तलवार लिये हैं और साथ लोग है सीधी मुह में लेके गये हैं सीधी छोटू है मुह हाँ मोहन चाचा जी है यह लोग नहीं दूसरे कमरे में थे अब देख रहे हैं थोड़ा सा हमार बहुत रहे हैं उसको सूरज को बहुत मारे हैं सूरज को अब बांद रहे हैं पट्टा लेकर बांद रहे हैं तलवार बखुत बड़ी दिये हैं तिजोरी भी खुलवा रहे थे लेकिन बेहोश हो गया था तब तक रहे हैं कुछ कुछ का खुला है हम उम्हाक्स बगारा लगाए हैं कुछ यह लोकल वैसे दिन सी है यांकि तुम अब अब उद्धर जाके रूके कर बंदी है तो कुछ कर दो हुआ है तो